Welcome friends, आज हमने आपके लिए tv, mobile, cell phone, internet, computer, social media, इनके usage and abusage, influence on students का एक lesson प्रिपेयर किया है। यानी इतने सारे टॉपिक्स मिलाकर हमने कॉमन आपके लिए कंटेंट बनाया है और इनके लाभ और हानि इन दोनों से रिलेटेड हमने आपके लिए lesson प्रिपेयर किया है। बस आप इसे ध्यान से समझें, आपको अलग से याद करने की नीड नहीं रहेगी। आइए स्टार्ट करते हैं। यहां से शुरू करते हैं। As we all know, today's age is the age of science. We see the miracle around us every day. यानी हमने यहां से शुरुआती लाइन ली है कि जैसा कि हम देखते हैं कि आज का युग विज्ञान का युग है और रोजाना हम हमारे चारों तरफ इसके चमत्कार देखते हैं। अब यहाँ पर ब्लैंक स्पेस है, यहाँ पर आप कुछ भी रख के देख लीजिए। tv is also miracle, television भी एक चमत्कार है। Mobile, cell phone is also miracle, internet, computer, social media सब आप यहाँ लिख सकते हैं जहाँ ब्लैंक स्पेस है। फिर हमने यहाँ लिखा जैसे internet has completely changed our lives, internet ने हमारी जिंदगियां पूरी तरह बदल दी है। इंटरनेट ना आए, कंप्यूटर आए तो हम लिख सकते हैं कंप्यूटर ने हमारी जिंदगी पूरी बदल दी है, सोशल मीडिया ने बदल दी है, मोबाइल फ़ोन ने बदल दी है, tv ने बदल दी। आप जो आए ब्लैंक स्पेस में वो लिखे, 100% मैच कर रहा है। ये आइडिया आपको यूट्यूब पर और कहीं नहीं मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। We can feel the world is so small now. हम ये महसूस कर सकते हैं कि अब ये संसार बहुत छोटा हो गया है। देख लीजिए आप, सब में ये लाइन चल रही है। थ्रू जो भी यहाँ टॉपिक आए, we can know what is happening around the world. इसके माध्यम से हम ये पता लगा सकते हैं कि संसार में क्या हो रहा है। In every field of life we get important information through, और जो भी टॉपिक आए वो यहाँ लिखें। इसके माध्यम से हम पूरी सूचना प्राप्त कर सकते हैं कि हमारे जीवन में जो भी हर क्षेत्र में घटनाएं घटित हो रही हैं, महत्वपूर्ण घटनाएं, इसके माध्यम से पता लगा सकते हैं। People can also watch entertainment programs, news, sports, everything. लोग इसके माध्यम से देख सकते हैं मनोरंजन के कार्यक्रम, समाचार, स्पोर्ट्स, खेल कूद, हर कोई चीज आप इसके माध्यम से देख सकते हैं।
बट because of it, अब यहाँ पर हमने इसके नुकसान लिखे हैं जो कि बच्चों पर, विद्यार्थियों पर और लोगों पर होते हैं। इन तीन में से आपको जो भी वहाँ पर देखी विद्यार्थियों पर होने वाले हानिकारक प्रभाव हैं उन्हें लिखिए, बच्चों पर होने वाले, लोगों पर होने वाले तीन हमने लिखे हैं ओब्लिक लगाकर, आपको एक लिखना है जो वहाँ पर आपको दिया जाए। यहाँ पर ये विशेष ध्यान रखना है। Have forgotten their natural life style, यानी कि विद्यार्थी अपना स्वाभाविक जीवन का तरीका भूल चुके हैं इनकी वजह से। बच्चे भूल चुके हैं, लोग भूल चुके हैं, जो भी आए आप वो लिखें। They have become addicted to it, वे इसके एडिक्टेड हो चुके हैं यानी इसकी लत उन्हें लग गई है। They are learning what they shouldn't but they are not learning what they should, वे वो बात सीख रहे हैं जो उन्हें नहीं सीखना चाहिए, लेकिन वे नहीं सीख रहे हैं वो बात नहीं सीख रहे हैं जो उन्हें सीखना चाहिए। टू मच यूज ऑफ, एक लिमिट से ज्यादा अत्यधिक यूज इसका, यहाँ पर जो ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है यानी कि too much use of tv, mobile, internet, computer, social media, जो भी आए आप यहाँ पर लिखे। Too much use of internet जैसे हमने लिखा is harmful for our health specially for our eyes, यानी अत्यधिक इसका उपयोग हमारे लिए नुकसानदायक है, हमारे स्वास्थ्य के लिए, विशेष रूप से हमारी आँखों के लिए भी। इन द एंड, अंत में फिर ब्लैंक स्पेस, जैसे टीवी आया तो टेलीविजन या इंटरनेट आया, मोबाइल आया तो is made for us to ease our life, ये हमें हमारे जीवन में सुगमता प्रदान करने के लिए बनाया गया है। A limited use is helpful but too much addiction must be avoided, इसका लिमिटेड यूज ही फायदेकारी है, अत्यधिक इसकी लत लग जाना बहुत नुकसानदायक है, इसे अवॉइड करना चाहिए, टालना चाहिए। इसको लेटर में कैसे काम में लेना है, जब लेटर टू द एडिटर में आपको ये क्वेश्चन दिया जाए कि आप एक पत्र लिखिए जिसमें tv, mobile, internet, social media और कंप्यूटर, इसके बारे में आप फायदे और नुकसान बताइए विद्यार्थियों पर, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जो आप सब लिख देंगे, नाम पते सब लिखने के बाद में जब आप सब्जेक्ट लिख देंगे, सर लिख देंगे, उसके बाद यहाँ से जो आपका लेटर शुरू होता है थ्रू द कॉलम से, तो आपको ऐसे लिखना है, through the columns of your esteemed newspaper I want to express my views on, और फिर आपको यहाँ से ये स्टार्ट करना है व्यूज ऑन से, टॉपिक का नाम लिखना है यहाँ पर।
जैसे आपके आया tv usage and abusage, mobile usage and abusage, यानी कि इसके फायदे और नुकसान। ये टॉपिक लिखने के बाद में फिर आपको एज वी ऑल नो से शुरू करना है मस्ट बी अवॉइडेड तक, यानी कि एज वी ऑल नो से यहाँ से आपको लिखना है और ये पूरा मस्ट बी अवॉइडेड तक पूरा लिख देना है। इसमें आपका ये लेटर में भी काम कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे और भी आइडियाज अपने चैनल पर हैं, आप कंपोजिशन पार्ट की प्लेलिस्ट जरूर विजिट करें और अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगा हो तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you.